हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब और इसमेंच आपको बता दे 370 भारतिये दिल्ली पहुच चुके हैं चीन के वहान शहर से एर इंडिया की विमान के जरिए और इन सभी को दिल्ली लेकर आया जा चुका है इस वक की बड़ी खबर हम आपको देने हैं चीन से 370 भारतिये एर इंडिया की विमान से पहुच चुके हैं बारत में चीन से 370 भारतिये दिल्ली आ गए हैं और इंडिया का पहला विमान उनको लेकर रवाना हुआ था और विमान दिल्ली पहुच चुका है और इतियातन भारत के तरफ से एक अदब उठाया गया कि जो लोग वहां साहर में मौजूद है खासकर कि भारती उनको वहां से जल से जल निकाला जासके ताकि वो कोरोना वारस की चपेट में ना आए और एतियात के तौर पर उनको अलग-अलग फसिलिटीज में रखा जाएगा मानेसर और छाबला में दो फसिलिटीज बनाई गई है एक फसिलिटी में पुरुष होंगे एक महिलाए होंगे और पूरी जाच की जाएगी 14 दिन के मॉनिटरिंग के अंदर कि कहीं उन पर कोरोना वारस का कोई असर तो नहीं है वो संक्रमित तो नहीं है ये तस्वीरे आप उस विमान के अंदर की देख रहे हैं जिस विमान में बैटकर वो सभी यात्री चीन से भारत पहुँचे हैं एर इंडिया का ये विमान है डॉक्टरो का एक विशिश दल भी इस विमान में गया था और तमाम यात्रीयों को लेकर अब ये विमान दिल्ली पहुच चुका है अब दिल्ली एरपोर्ट से उन यात्रीयों को मानेसर और शाबला पहुचाया जाएगा जहाँ पर एक isolated facility बनाई गई है जहाँ पर उनको 14 दिन के monitoring में रखा जाएगा उनकी पूरी जाच की जाएगी अगर कोई भी वेक्ति उनमें से संक्रमित होता है तो उसको पूरा प्रॉपर इलाज बोहिया करवाया जाएगा और एतियातन उनको isolation में रखा जाएगा ताकि ये वारस आगे ना बढ़ पाए और इसी विए भारत सरकार की तरफ से एक अदम उठाए गया जो स्तरब से चीन में कोड़ना वारस ने कहर बर पाया है उसके बाद कि जो भारती वाहाँ पसे उनको निकाला जा सके तस्वीर हैं आप विमान के अंदर की देख रहे हैं प्लाइट के अंदर की देख रहे हैं जिसमें टमाम भारती मोजूद हैं जो वहांशहर से भारत लाए जा रहे थिते और अब ये भारत पहुँच चुके हैं दिली पहुँच चुके हैं और अब इनको medical facilities जो दो बनाई गई है छाबला और मानेसर में वहाँ पर लेकर जाया जाएगा ताकि इनको सुरक्षित इलाज मोहिया कराया जा सके isolation में रखा जा सके कि अगर कोई भी वेक्टीन में से संक्रमित है तो संक्रमन आगे ना बढ़े और 14 दिनकी monitoring में रखा जाएगा जिन लोगों में कोई संक्रमन नहीं होगा उसके बाद उन्हें घर जाने की इजाज़त भी दे दी जाएगी तो चीन के वाइरस से बचाने के लिए मोहिम भारत सरकार की तरफ से तेज कर दी गई है दो तस्वीर आपकी television screen पर है लखा जाएगा 14 दिन की monitoring के लिए मैं शेखर कपूर लेके आ रहा हूँ प्रधान मंत्री सीरीज 2 शनिवार रात दस बजे क्योंभा जाहार दसकत क सबाएपी जब खाएगे परика मंत्री से रहे हाँ क्योंभा जाएगा सन्वे damit ये से शचाने के लिए क्योंभाईब्ब्डेंट्यार्यार्स जाएगां के लिए मोहिम छëएगोग जाएगे बदा है 15 भहाँ अ कर अ बदाएगार